हर देश अपनी सिख्षा व्यवस्था को अपनी नेशनल वैल्यूस के साथ जोड़ते हुए अपने नेशनल गोल्स के अनुसार रिफार्म्स करते हुए आगे बढ़ता है मक्सद यह होता है कि देश का एजुकेशन सिस्टिम अपनी वर्तमान और आने वाली पीडियों को फ्यूचर रेडी रखे फ्यूचर रेडी करे भारत की नेशनल एजुकेशन पालिसी राष्ट्य शिक्षानीती का अधार भी यही सोच है राष्ट्य शिक्षानीती 21 सदी के भारत की नए भारत की फाउंडेशन तयार करने वाली है 21 सदी के भारत को हमारे युवाओं और हमारी युवाओं को जिस तरह की एजुकेशन की जरुरत है जैसी स्किल्स चाहिए राष्ट्य शिक्षानीती पर इन बातों पर विशेश फोकस है भारत को ताकतवर बनाने के लिए विकास की नई उचाई पर पहुंचाने के लिए भारत के नागरिकों को और ससक्त करने के लिए उन्हें जादा से जादा आवसरों के उपयुक्त मनाने के लिए इस एजुकेशन पालिसे में खास जोर दिया गया है जब भारत का स्टूड़न्ट चाहे वो नरसरी में हो या फिर कॉलेज में साइंटिपिक तरीके से पढ़ेगा तेजी से बदलते हुए समाएं और तेजी से बदलती जरुरतों के हिसाब से पढ़ेगा तो वो नेशन बिल्लिंग में कंस्ट्रक्टिव भूमी का निभा पाएगा